सागर जिले के सरकारी स्कूल में एक साथ आठ बच्चों के कोरोना पॉजिटिब पाय जाने से हड़कम पर मच गया है जिला शिक्षा विबाग में स्कूल को तीन दिन के लिए बंद कर दिया है वहीं सभी छात्रों को आईसोलेट किया गया है साथी स्कूल को सैनिटाइज करवाया जा रहा है जिला शिक्षा अधिकारी अजब सिंग ठाकोड ने बताया कि जिले के शहगर ब्लॉक के रजोला मादमिक शाला में ये बच्चे संक्रमित पाय गए है स्कूल की तीन दिन के लिए छुटी घोशित कर दी गई है सैनिटाइज करवाया जा रहा है वही सागर जिले में जनबरी महिने के मात्र 11 दिनों में ही पास्तों से ज़्यादा कोरोना मरीज मिल चुके हैं और दो युवाओं की मौत भी हो चुकी है प्रैक्षासन के द्वारा लगातार ही व्यक्सिनेशन लगवाने और गाइडलाइन का पालन करने की अपील की जा रही है स्कूल थी तो अलग-अलग क्लासों की बच्चे थी अभी इस तरह की जानकारी तो नहीं है कि वो बच्चा कोई बाहर गिया था वो सब वहीं के रेने वाले बच्चे हैं चाहगर से सुनील तिवारी के साथ वीरो रिपोर्ट सागा टीवी नियूज होटल था ग्रेंड पालेस, लुक्च्चरी डीलक्स रूम, फील्द कमफर्ट, इंडोर दोर्माट्री हॉल, पैंक्वेट हॉल, कॉन्फरेंस हॉल, विशाल पार्किंग एरिया स्वाधिस्ट खाने का आनंद लीजे प्योर वेज फैमिली रेस्टोरेंट के साथ CCTV से सुरक्षित कैंपस हमारा पता है होटल था ग्रेंड पैलेस, साही वाटिका के पास होपाल रोट, सागर, मद्धप्रदेश